छात्रों, राहुल जी की प्रमुख रचनाएँ हैं मेरी जीवन यात्रा, जिसके छह भाग हैं, दर्शन दिग्दर्शन, बाईसवीं सदी, वोल्गा से गंगा, भागो नहीं दुनिया को बदलो, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र आदि। राहुल जी ने दर्शन, धर्म, इतिहास, विज्ञान आदि विषयों पर भी विपुल लेखन किया। विपुल अर्थात बहुत सारा। उनके द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या लगभग 150 के लगभग है। साहित्यिक विशेषताएँ। राहुल जी के साहित्य में जिंदा दिली और साहस के दर्शन होते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, जब हम घूमते हैं, यात्राएँ करते हैं तो हमें साहस की भी बहुत ज़रूरत होती है। उनका घुमक्कड़ शास्त्र ययावरों का प्रेरणा ग्रंथ है। ययावर मतलब जो लोग घूमते हैं उद्देश्य से, जिन्होंने न केवल स्वयं जीवन भर विदेश यात्राएँ की, अपितु अपने साहित्य में भी उन यात्राओं का सजीव वर्णन किया। उनकी यात्रा पिकनिक या मनोरंजन का शगुल मेला नहीं होती, बल्कि कठोर साधना होती है। इस साधना के दर्शन ल्हासा की ओर नामक यात्रा वृतांत पढ़कर आपको किए जा सकते हैं। राहुल की जो भाषा शैली है, उस पर घुमक्कड़ी का पूरा प्रभाव देखा जा सकता है। अर्थात जब वो अलग अलग जगह जाते थे तो अलग अलग जगह की भाषाओं के शब्दों का प्रचुर मात्रा में उन्होंने अपने साहित्य में प्रयोग किया है। डांडा, थोंगला, छंग जैसे तिब्बती शब्दों का प्रयोग आपको इस पाठ में देखने के लिए मिलेगा। सामान्य रूप से वे अपने यात्रा वृतांतों में सहज स्वाभाविक भाषा का व्यवहार करते हैं। और ये जो उनका लेसन है, पाठ है ल्हासा की ओर, यह हिंदी की प्रमुख गद्य विधा के लेखन में राहुल जी का नाम अद्वितीय और अग्रणीय रखता है। इस पाठ से ल्हासा की ओर के माध्यम से आज आप सब यात्रा वृतांत गद्य विधा से अवगत हो जाओगे। गद्य विधा अर्थात गद्य की विधाएँ, like in English you know forms of writing. In English you write story writing, report writing. In the same way in Hindi also story writing को कहानी लेखन, रिपोर्ट राइटिंग को रिपोर्ताज लेखन कहा जाता है। और ये जो यात्रा वृतांत है, यह भी एक तरह से रिपोर्ट और अपनी यात्रा का वृतांत कहा गया है। इस पाठ को पढ़कर आप सब छात्रों को एक नए दर्शनीय और पर्वतीय स्थल की जानकारी भी मिलेगी, जो कि आप सबके लिए ज्ञानवर्धक है। तो आइए पाठ का सार समझना शुरू करते हैं। इस पाठ के माध्यम से लेखक तिब्बत मार्ग का महत्व, तिब्बत का सामाजिक जीवन और जो डांडा थोंगला के जंगल हैं उनका वर्णन बड़े ही रोचक ढंग से करते हैं। साथ ही तिब्बत की भौगोलिक स्थिति का भी वर्णन करते हुए वो वहाँ की जलवायु के बारे में बताते हैं।
लेखक बताते हैं कि नेपाल तिब्बत मार्ग से नेपाल आने जाने का एक मुख्य मार्ग है। करी फलोंग का रास्ता खुलने से पहले भारत का व्यापार इसी रास्ते से होता था। अर्थात नेपाल तिब्बत मार्ग नेपाल से तिब्बत आने जाने का एक मुख्य रास्ता है और इसी रास्ते से दोनों देशों, नेपाल और तिब्बत, दोनों देशों का व्यापार चलता है। अब तो भारत से तिब्बत जाने के लिए एक नया रास्ता फरी कलिंगपोंग खुल गया है। पहले तिब्बत भारत व्यापार इसी मार्ग से होता था। अब यह व्यापार का ही नहीं, सेना के आने जाने का भी रास्ता है। और चूँकि सेना इस रास्ते से आती जाती है तो नेपाल तिब्बत के मार्ग पर अनेक फौजी चौकियाँ और किले बने हैं। पहले यह कभी सैनिक मार्ग था और इसमें चीनी सैनिक रहा करते थे, मगर आजकल ये किले टूट फूट गए हैं, परित्यक्त हैं। परित्यक्त अर्थात सैनिकों ने भी इन्हें त्याग दिया है, तो इसमें किसान रहा करते हैं। इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो नेपाल तिब्बत जाने के मार्ग के बाद भारत में एक नया रास्ता खुला है, उस मार्ग को ही फरी कलिंगपोंग का मार्ग कहा गया है। इस मार्ग के जो महत्व बताने के बाद लेखक तिब्बत का जो सामाजिक जीवन है उसके बारे में बताते हैं कि तिब्बत का जो सामाजिक जीवन है वो कैसा है। तिब्बत में आराम जो जीवन है उसमें बहुत आराम भी है, साथ साथ कठिनाइयाँ भी हैं। मगर जो तिब्बत का समाज है उसकी एक खास विशेष विशेषता है कि उन लोगों में, उन लोगों के विचारों में खुलापन है। वहाँ की औरतें पर्दा नहीं करती, वे लोग जाति पाति और छुआछूत को नहीं मानते। और तिब्बती स्त्रियाँ आने जाने वाले अतिथियों का पूरा ध्यान रखती हैं। वे सब अतिथियों को एक समान समझती हैं और अतिथि चाहें तो उनसे चाय भी बनवाकर पी सकते हैं। छात्रों, तिब्बत में चाय बनाने का एक बहुत ही अनोखा तरीका है, क्योंकि वो पहाड़ है, वहाँ पर जिस तरह से हमारे यहाँ हर समय दूध अवेलेबल हो जाता है, वहाँ पर उपलब्ध दूध नहीं होता। तो अब सोचिए किस तरह से वहाँ चाय बनाई जाती होगी। तो मैं आपको बताती हूँ वहाँ किस तरह से चाय बनाई जाती है। मक्खन, सोडा और नमक को एक चोंगी नामक बर्तन में डालते हैं और फिर उसमें चाय बनाई जाती है। और वो जब चाय बन जाती है उसमें मक्खन डाला जाता है और वो फिर चाय जो है मिट्टी के टोटीदार बर्तन जिसे कि खोटी कहा जाता है उसमें परोसी जाती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो इधर तिब्बत के जो मकान हैं उनमें दरवाजे नहीं हैं, इसीलिए जो घर में कोई भी व्यक्ति आ जा सकता है। मगर जो बहुत ही निम्न श्रेणी के भिखमंगे हैं, लोग उनको अपने घर में चोरी के घर से, चोरी के डर से आने नहीं देना चाहते हैं।
और उस प्रकार तिब्बत का जो सामाजिक जीवन है एक तरह से बिल्कुल ही खुला है, वहाँ विचारों में बहुत ही खुलापन है। उसके बाद लेखक बताते हैं कि जब वो वहाँ पहुँचते हैं तो वो वहाँ पर ठहरने का किस तरह से प्रबंध होता है। लेखक जब उस परित्यक्त चीनी किले से चले, परित्यक्त चीनी किला जो कि मैंने आपको पाठ के शुरू में ही बताया कि वो किला जहाँ पर पहले सैनिक रहा करते थे परंतु अब वहीं नहीं रहते हैं, तो एक आदमी उनसे राहदारी मांगने आया। राहदारी अर्थात आप लोग वो समझते हो ना कि जब लोग हफ्ता वसूली करते हैं या किसी बात के लिए अवैध रूप से वसूली करते हैं, तो वहाँ पर भी जो तिब्बत में लोग आते हैं उनसे अवैध वसूली की जाती है, जिसे कि राहदारी किया कहा जाता है। लेखक ने अपने एक साथी सुमति सुमति जो कि उनका गाइड है और तिब्बत का ही है, वहीं का निवासी है, उसकी चिट उसको दे दी। जिस तरह से आपको याद होगा, कुछ बच्चे आप में से जब वैष्णो देवी जाते हैं तो वहाँ भी मंदिर में अंदर प्रवेश करने से पहले कुछ मंदिर के जो मुख्य द्वार है उसके एक डेढ़ किलोमीटर पहले ही आपको कुछ चिट दे दी जाती है और उसी का, इसी वजह से वहाँ पर भी तिब्बत में भी कुछ इसी तरह की चिट मिलती हैं। तो सुमति की जो जान पहचान है उसके कारण जो उन्हें थोंगला का आखिरी गांव है उसमें रहने के लिए अच्छी जगह मिल जाती है। लेखक बताते हैं कि जो वहाँ पर जगह मिलती है वो वहाँ के जो निवासी हैं, वहाँ के निवासियों की जो मनोवृत्ति है उस पर निर्भर करता है, क्योंकि तिब्बत के इलाके में, पहाड़ी इलाके में शाम के समय जो सारे पुरुष हैं वो छंग पीकर अर्थात शराब पीकर मस्त होकर पड़े रहते हैं। तो जब शराब लोग पी लेते हैं, छंग पी लेते हैं, तो उनका अपने दिमाग पर कुछ कंट्रोल नहीं रहता, नियंत्रण रही नहीं रहता, तो फिर जो मन में आता है वो करते हैं। एक बार हाँ कर दी कि भाई ले लो शरण तो मिल गई, और नहीं की तो नहीं मिली। अब लेखक बताते हैं कि पिछली बार जब वे घोड़ों पर सवार होकर यहाँ आए थे तो उन्हें गरीब झोंपड़े में ठहरना पड़ा था, मगर इस बार वे भीख मंगे के वेश में आए हैं तो उन्हें आराम से वहाँ पर शरण मिल गई। अब आप सोच रहे होंगे कि ये किस तरह से पिछली बार और इस बार, हाँ, तो लेखक ने दो बार तिब्बत की यात्रा की है और ये जो वर्णन है ये 1920 और 30 के बीच में जब उन्होंने नेपाल के रास्ते तिब्बत की यात्रा की, उसका अत्यंत ही रोचक वर्णन है। उसके पाँच साल बाद उन्होंने यात्रा की थी, मगर उस समय भद्रवेश में की और उनको वहाँ पर भद्रवेश में, भद्रवेश अर्थात सूट पैंट पहन के पढ़ा लिखा दर्शाकर और उस वेश में, भद्रवेश में उनको वहाँ पर कहीं भी उचित शरण नहीं मिली। मगर अब जब वो भिखमंगे के वेश में हैं और भिक्षु के वेश में हैं तो उन्हें आराम से वहाँ पर शरण मिल गई। अब इसके बाद लेखक बताते हैं कि वहाँ पर जो डांडा थोंगला के जंगल हैं वो कितने खतरनाक हैं। लेखक बताते हैं कि जो डांडे हैं वो तिब्बत में सबसे खतरे की जगह हैं। सोलह सत्रह हज़ार फीट की ऊंचाई के कारण दोनों तरफ मीलों तक कोई गांव गिराव नहीं होते। नदियों के मोड़ और पहाड़ के कोने के कारण बहुत दूर तक आदमी को देखा नहीं जा सकता और डाकुओं के लिए यही सबसे अच्छी जगह है। अर्थात तिब्बत में डाकुओं का बहुत ही खतरा है। डाकू जो भी कोई वहाँ पर घूमने वा, आने वाले व्यक्ति हैं या जब डाकू देखते हैं कि ये लोग यहाँ के व्यक्ति नहीं हैं और बाहर के व्यक्ति हैं तो उनको लूट लेते हैं और लूट तो लेते ही हैं और आदमी को मार भी डाल देते हैं, मार भी डालते हैं। कारण यह है कि लोग लाठी की जगह बंदूक, इसलिए वहाँ पर लोग लाठी की जगह बंदूक और पिस्तौल लिए फिरते हैं। वहाँ पर बंदूक और पिस्तौल के लिए कुछ भी मनाही नहीं है, क्योंकि वहाँ जो सरकार है वो पुलिस पर भी उतना खर्च नहीं करती। छात्रों, ये बात मैं आपको ये 1920 और 30 की बात बता रही हूँ। आज के संदर्भ में ऐसा नहीं है। आज बहुत चीज़ें बदल गई हैं और तिब्बत पर जाना भी बहुत सरल हो गया है। अब तो वहाँ बहुत सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे होटल हैं, वहाँ पर आप लोग रुक सकते हो। और जो डांडा थोंगला के जंगल हैं वो हैं तो भी है वैसे ही, मगर फिर भी वहाँ पर इतना खतरा नहीं है। खतरा है तो सिर्फ रास्तों का खतरा है, डाकुओं का खतरा नहीं है। तो लेखक और सुमति जो है वो भिखमंगों के वेश में यात्रा कर रहे हैं। उन्हें डाकुओं से खतरा नहीं है क्योंकि वो भिखमंगों के वेश में यात्रा कर रहे हैं। डाकुओं से खतरा उन्हें होता जो भद्र वेश में होते हैं, क्योंकि डाकुओं को पता है कि भिखमंगे हैं भाई, भिखारियों के पास क्या होगा। वे जहाँ भी खतरनाक स्थिति देखते हैं टोपी उतारकर टोपी उतारकर भिखारियों की तरह पैसा मांगने लगते हैं। कुची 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 मतलब दया करो। कुची कुची वर्ड अगेन तिब्बत तिब्बत भाषा का ही शब्द। अब इसके बाद लेखक बताते हैं कि उन्होंने घोड़ों पर किस तरह से यात्रा की, क्योंकि पहाड़ है जो वो बहुत ही डांडे हैं, वो बहुत खतरनाक स्थल हैं और सोलह सत्रह हज़ार फीट ऊंचे हैं, तो वहाँ पर पैदल चलना बहुत मुश्किल है। इस इसलिए वो उन्हें सोलह सत्रह मील की ऊंचाई पर चढ़ने के चढ़कर लंकोर पहुँचना था और इसलिए वो वहाँ पर घोड़े कर लेते हैं। छात्रों, आपको ध्यान होगा, आप में से कुछ लोग जो वैष्णो देवी जाते हैं वहाँ पर भी आपने देखा होगा कि टट्टू और घोड़े पर बैठकर <laughs> लोग आगे अपनी यात्रा। तो छात्रों, आप कुछ बच्चे वैष्णो देवी जब गए होंगे तो आपको वहाँ पर घोड़े मिले होंगे और घोड़ों पर, उन घोड़ों पर लोग यात्रा करते हैं जो चल नहीं पाते हैं। मगर यहाँ क्योंकि बहुत लंबा रास्ता है इसलिए सुमति ने और लेखक ने, सुमति जो कि उनका गाइड है, मित्र है, उनको रास्ता बताता है, उनके साथ है, उन दोनों ने घोड़े कर लिए। दोपहर के समय वे डांडे पहुँच गए जो कि सत्रह अट्ठारह हजार फुट की ऊंचाई पर है। दाहिनी तरफ हिमालय की हजारों बर्फीली चोटियाँ हैं जो बर्फ से ढकी हैं, बिल्कुल बर्फ सफ़ेद। भीटे की तरफ वाले पहाड़ बिल्कुल नंगे हैं, नंगे अर्थात उन पर बर्फ नहीं है और ना ही तो बर्फ है ना ही उन पर कुछ पेड़ पौधे हैं। सर्वोच्च स्थान पर डांडे के देवता का स्थान है जिसे पत्थरों, सींगों, रंग बिरंगी झंडियों से सजाया गया है। आपने अगर कभी पहाड़ की यात्रा की हो तो आपको पता चले कि जो पहाड़ी लोग होते हैं बेचारे बहुत ही भोले और सरल होते हैं।
किसी भी पेड़ पर, किसी भी पत्थर पर ऐसे ही रोली डोरी सिंदूर चढ़ा देते हैं और उसे ही पूजने लग जाते हैं। इसी तरह वहाँ पर भी जो तिब्बत में हैं, वहाँ पर भी बिल्कुल पत्थर सींगों का ढेर है और वहाँ पर जो डांडे के देवता हैं उनको रंग बिरंगी झंडियों से सजाया गया है। अब लेखक बहुत ही रोचक, मज़ेदार एक घटना बताते हैं कि जो लेखक का घोड़ा है वो तो बड़ा ही धीमे धीमे चल रहा है, सुमति का घोड़ा जल्दी जल्दी टकाटक आगे आगे बढ़ गया। लेखक आगे चलने को कहते हैं तो घोड़ा पीछे चल जाता है और इस तरह से वो लेखक अपने सब साथियों से पिछड़ जाते हैं, यानी कि पीछे रह जाते हैं। बड़ी धीरे धीरे, बड़ी मुश्किल से आराम आराम से वो चलते हैं, मगर आगे जाके देखते हैं कि आगे तो दो रास्ते हैं और बाई चांस जो है वो लेखक गलत रास्ता अख्तियार कर लेते हैं, गलत रास्ता चूज कर लेते हैं, गलत रास्ते पर चल पड़ते हैं और लेखक बाएँ रास्ते पर चल पड़ते हैं। डेढ़ डेढ़ मील चलने के बाद उनको पता चलता है कि अरे वो तो रास्ता भटक गए। फिर वहाँ से वापस आते हैं तो डेढ़ मील जाना और डेढ़ मील आना तीन मील, तीन मील के आने जाने में जितनी देर हो गई उतनी ही देर वो वापस सुमति के पास और अपने सारे ग्रुप के लोगों के पास पहुँचते हैं और उस समय तक शाम के पाँच बज गए होते हैं। सुमति उनका इंतज़ार कर रहा होता है और वो गुस्से में होता है। आपको पता है, मैंने आपको बताया कि सुमति तिब्बत का ही निवासी है, मंगोल है और मंगोलों का मुँह क्योंकि वैसे ही लाल होता है, नेचुरली ही लाल होता है, प्राकृतिक रूप से लाल होता है, ऊपर से वो तो गुस्से में और भी लाल हो रहा है। तो गुस्से में बोला, मैंने अभी अभी दो टोकरे कंडे फूक डाले, तीन बार चाय को गर्म किया। लेखक ने अपनी मजबूरी बताई कि भाई मैं क्या करता, मेरा तो घोड़ा बहुत धीरे धीरे चल रहा था और मैं तो रास्ता भी भटक गया था। बड़ी मुश्किल से लेखक ने उनको शांत किया और अब वो लंकोर में एक अच्छी जगह ठहरे। उन्होंने चाय, सत्तू और गरम गरम थुक्पा मिला। थुक्पा छात्रों होता है वहाँ का, जैसे हम लोग कॉफ़ी पीते हैं तो इसी तरह वहाँ का एक गरम ड्रिंक है, गरम पेय है पीने के लिए, उसको लेखक ने थुपका कहा।